Hello friend, welcome back to Natural Life. Friend, क्या आपके पास भी इस तरीके के शर्ट पीस बेकार पड़े हुए हैं? अक्सर हम सब में ऐसा रिवाज होता है, शादी ब्याह में गिफ्ट में इस तरीके के शर्ट और पैंट पीस दिए जाते हैं, लेकिन उसकी क्वालिटी कभी-कभी अच्छी होती है, लेकिन हम लोग शर्ट अब सिलवाना पसंद नहीं करते हैं, रेडीमेड बहुत अच्छे मिल जाते हैं तो इसका यूज़ नहीं कर पाते हैं, या फिर कभी-कभी इसकी क्वालिटी इतनी अच्छी नहीं होती है कि उसमें से हम सिलवाएँ, कोई भी रीज़न हो सकता है, तो ये ऐसे ही बस घूमते रहते हैं। तो मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ ऐसे सिक्स आइडिया जो कि आपको बहुत पसंद आएंगे और इसका आप अलग-अलग तरीक़ों से इस्तेमाल कर पाएंगे। तो मैंने ले लिया है इस तरीके का एक शर्ट पीस और इसे मैंने डबल फोल्ड करके रखा है। इलेवन इंच पर मार्क करके इसे मैंने कट कर दिया है। कट करने के बाद देखिए इस तरीके से इस कपड़े को मैं फोल्ड करूंगी। इसके जो लाइन के डिज़ाइन है उसे मैं थोड़ा और ज़्यादा डिज़ाइनर लुक देने के लिए इस तरीके से कर रही हूँ। अब इलेवन इंच का ही इसे हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इसे कट कर देंगे। अब यहाँ पर ये फैब्रिक फोल्डेड है तो यहाँ से भी कट करके दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। उसके बाद जो पहले कट किया था उस फैब्रिक को भी बीच से कट करके दो हिस्सों में डिवाइड कर लेंगे। अब इस पीस को यहाँ पर इस तरीके से हम रखेंगे और सिलाई करके इसे हमें जॉइंट कर लेना है। इसी तरीके से जो दूसरा कपड़ा था उन दोनों को भी हम सिलाई करके जॉइंट कर लेंगे। यहाँ पर आप प्रेस कर लीजिए या फिर जैसे मैंने हाथों से दबाया वैसे ही आपको दबा लेना है। तो दोनों पीस मेरे रेडी है, एक को फोल्ड करके रखा, इसके ऊपर दूसरे को भी मैंने फोल्ड करके रख दिया है। अब यहाँ पर हम मार्किंग करेंगे। तो देखिए हम शोल्डर के लिए मार्क करेंगे सेवन इंच पर, उसके बाद आर्म होल के लिए सिक्स पॉइंट फाइव इंच पर मार्क करेंगे और आपकी जो भी चेस्ट है उसका चौथा हिस्सा आपको लेना है, तो मैंने टेन इंच पर मार्क कर लिया है। उसके बाद आपको लेनी है कमर के लिए, आ, कमर के लिए मार्किंग करनी है तो फिफ्टीन इंच पर मैंने इस तरीके से मार्क कर लिया। अब आपकी जो भी कमर है उसको भी आप फोर से डिवाइड करके यहाँ पर मार्क कर लीजिए, तो मैंने एट इंच पर कर लिया। अब इन दोनों पॉइंट को हम ज्वाइंट कर देंगे, चेस्ट और कमर वाले। उसके बाद हम नीचे फाइव इंच पर हिप के लिए मार्क करेंगे, तो हिप भी मैं लूँगी फोर्टीन, यानी कि इसका चौथा हिस्सा टेन इंच पर मार्क करूँगी और इन दोनों पॉइंट को भी इस तरीके से मिला देंगे। टोटल लंबाई मैंने ली है थर्टी इंच, आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर इस तरीके से मैं थोड़ा सा राउंड शेप दे दूँगी। तो देखिए ये इस तरीके से मार्किंग हो गई। उसके बाद हम नेक के लिए मार्क करेंगे, तो लंबाई मैंने ली है थ्री इंच और इसकी चौड़ाई ली है थ्री पॉइंट फाइव इंच। उसके बाद यहाँ पर जो स्क्वायर बनाया है वहाँ पर हम इस तरीके से राउंड शेप दे देंगे। अब यहाँ पर इस तरीके से मैंने क्रॉस में मार्क कर लिया है, यानी कि हाफ इंच हमें शोल्डर स्लोप के लिए डाउन मार्क कर लेना है। अब यहाँ पर आर्म होल को भी हम गोलाई दे देंगे, तो जो फ्रंट आर्म होल होगा वो हाफ इंच हम अंदर की तरफ मार्क करेंगे। तो इस तरीके से पहले हम पूरे की कटिंग कर लेंगे, फ्रंट हिस्से की बाद में करेंगे। तो देखिए अब ऊपर वाले हिस्से को मैंने इस तरीके से अलग कर लिया है और यहाँ पर इसका जो फ्रंट का आर्म होल था उसे मैंने अंदर की तरफ कट कर लिया है। तो ये दो पीस हमारे कटिंग हो गए। अब जो फ्रंट वाला हिस्सा था वो मैंने पहले ले लिया है और इस तरीके से यहाँ से मैं जो बचा हुआ कपड़ा था वहाँ से क्रॉस पट्टी कट कर ली है। अब सबसे पहले अगर आपकी पट्टी छोटी है तो इसे ज्वाइंट करके आप लंबी कर लें। इस इसके बाद इसकी जो रॉन्ग साइड है वहाँ पर इस स्ट्रिप को आपको अटैच करना है और ये आपको क्रॉस पट्टी ही लेनी है क्योंकि गला गोल है तो फिर स्ट्रेट पट्टी अच्छे से फिनिशिंग नहीं आएगी। तो देखिए इस तरीके से रॉन्ग साइड पर अटैच करने के बाद राइट साइड पर टर्न कर लेना है और डबल फोल्ड करके हम सिलाई कर लेंगे। तो आगे और पीछे दोनों हिस्सों को इसी तरीके से रेडी कर लिया है। अब इसके जो शोल्डर है उसे इस तरीके से हम सिलाई कर लेंगे। तो शोल्डर सिलाई करने के बाद यहाँ पर मैंने छोटे-छोटे कट लगा दिए हैं ताकि आगे की तरफ कपड़ा दिखे नहीं। अब मैं यहाँ पर स्लीव्स नहीं डालने वाली हूँ, स्लीवलेस ही रखूँगी। तो मैंने इस तरीके की क्रॉस पट्टी ही ली है और इसे मैं रॉन्ग साइड पर जैसे गले में अटैच किया वैसे ही अटैच कर लूँगी। तो इस तरीके से मैंने रॉन्ग साइड पर इसे अटैच कर लिया है। अब राइट साइड पर टर्न करना है और इस तरीके से डबल फोल्ड करके मैं यहाँ पर सिलाई कर लूँगी। तो इसी तरीके से इसकी दोनों साइड पर हम स्ट्रिप को अटैच करके इसे फिनिश कर लेंगे। उसके बाद देखिए हमने इसकी जो नीचे वाली साइड है जो हमने राउंड शेप दिया था वहाँ पर इस तरीके से डबल फोल्ड करना है। बहुत ज़्यादा फोल्ड नहीं करना है, थोड़ा-थोड़ा ही फोल्ड करना है। और यहाँ पर एक साइड से लेकर दूसरे साइड तक हम सिलाई करके इसे फिनिश करेंगे। इसी तरीके से दोनों साइड पर आगे पीछे को हम कर लेंगे। उसके बाद देखिए इसकी साइड में हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे, ऊपर से लेकर जो हिप वाला कट है वहाँ तक। तो पूरे में इस तरीके से देखिए मैंने दोनों साइड पर सिलाई कर ली है। तो ये हमारा प्यारा सा टॉप रेडी है। इसके अपर हिस्से पर यानी कि टॉप हिस्से पर आप इस तरीके से अपनी पसंदगी के कोई भी बटन ऐड कर सकते हैं। तो देखिए अगर आपको ज़्यादा सिलाई नहीं आती है और आप ट्राई करना चाहते हैं तो बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर मिल जाएंगे, उसे देखकर आप इस तरीके के कपड़ों में पहले ट्राई कर सकते हैं और बाद में अच्छे कपड़े पर कर सकते हैं। इसके बाद मैंने दूसरे आइडिया के लिए दो पीस रेडी कर लिए हैं। ये स्क्वायर पीस मैंने रेडी किए हैं, नीचे फोम अटैच किया है और अस्तर के लिए नॉन वन लिया है और इसका मेज़रमेंट है मेरा 14 बाय 14 इंच। अगर आपके पास फोम नहीं है तो आप राइस बैग यूज़ कर सकते हैं और अस्तर के लिए कोई भी नॉर्मल कपड़ा ले सकते हैं। अब एक पीस को लिया है मैंने, फोल्ड करके रखा है और इस तरीके से 3.5 इंच पर मार्क किया, फिर 3 इंच पर मार्क किया और इस तरीके से इन दोनों पॉइंट को हम मिला देंगे। फिर यहाँ पर हमें हाफ इंच डाउन मार्क कर लेना है और इस तरीके से कर्व शेप देना है। अब इसे हम कट कर लेंगे। तो ये मैंने कट कर लिया है। उसके बाद इसके नीचे वाले हिस्से पर ओपन साइड पर हम मार्क कर लेंगे। तो 2.5 इंच पर दोनों साइड पर हमें मार्क करना है और इस तरीके से एक बॉक्स बना लेंगे। अब इसे भी हम कट कर लेंगे। तो देखिए ये इसी पीस का इस्तेमाल करके हम दूसरे पीस को भी सेम तरीके से कट कर लेंगे। तो दोनों पीस हमारे कट हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है, एक और छोटा सा कपड़ा लेना है और मैंने अस्तर और बीच में मैंने नॉनवेन रख दिया है, आप कुछ भी रख सकते हैं, राइस बो, बोरी भी रख सकते हैं। अब बोरी या फिर कपड़ा ले रहे हैं दूसरा, उसे नीचे की तरफ रखें, अस्तर और मेन कपड़े को इस तरीके से रखकर सिल लीजिए, सीधा कर लीजिए, वेलक्रो अटैच कर लीजिए और फिर यहाँ इसे अटैच करना है। अब 2 इंच चौड़ाई की मैंने स्ट्रिप ले ली है और इस स्ट्रिप को इस तरीके से हम रॉन्ग साइड पर रखेंगे और बीच में, और फिर सिलाई करके राइट साइड पर टर्न करना है और डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेंगे। इसी तरीके से इसके दूसरे पीस में भी कर लेना है। अब मैंने एक और चौड़ी स्ट्रिप ली है 3 इंच चौड़ाई की और इसकी लंबाई मैंने ली है 24 इंच। आप इससे ज़्यादा लंबी भी ले सकते हैं।
और जितना आप हैंडल रखना चाहें उतने। और इस तरीके से इसके दोनों साइड पर हम अटैच करेंगे। साइड पर अटैच करने के बाद इसे राइट साइड पर टर्न करना है और इस तरीके से डबल फोल्ड करके हम सिलाई करना स्टार्ट करेंगे एक साइड से। और बीच में जो बची हुई स्ट्रिप है ना, उसे भी हम इस तरीके से साइड से सिलाई करना स्टार्ट करेंगे। बाद में इसी तरीके से फोल्ड करते हुए अटैच कर लेंगे। तो देखिए मैं आपको करके भी दिखा रही हूँ। पहले साइड से शुरू करना है और फिर बीच में सारी स्ट्रिप को भी इसी तरीके से फोल्ड करके स्टिच कर लेना है। तो एक साइड पर ये इस तरीके से हमने रेडी कर लिया है। सेम इसी तरीके से इसका जो दूसरा पीस है उसे भी हम रेडी कर लेंगे। तो ये इसका हैंडल भी इस तरीके से रेडी हो गया है। आप चाहें तो यहाँ बीच में कोई पतली सी डोरी भी ऐड कर सकते हैं। अब इसके तीनों साइड को इस तरीके से हम सिलाई करके फिक्स कर लेंगे। उसके बाद इसके दो कॉर्नर बचेंगे तो उसे इस तरीके से आपको पकड़ना है और फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई करनी है। दोनों कॉर्नर को ध्यान से देख लीजिए। इसकी जो साइड वाले सिलाई के आ, सिलाई है उसके सेंटर मैच करके सिलाई कर लेनी है। और पहले मैंने यहाँ पर इस तरीके से स्ट्रिप अटैच करके भी इसे फिनिश कर लिया है। तो सीधा कर लेंगे तो ये हमारा प्यारा सा लंच बैग भी आप बोल सकते हैं या फिर शॉपिंग बैग भी इसे बोल सकते हैं। विदाउट जिप का आप इस तरीके से बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीका है, किसी भी वेस्ट कपड़े का इस्तेमाल करके आप बना सकते हैं और चाहे तो यहाँ पर एक शू बटन भी ऐड कर सकते हैं। इस तरीके की जो पिन होती है बच्चों के, उसके ऊपर ये निकल जाता है तो उसका यूज़ आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो कैसा लगा ये वाला बैग कमेंट ज़रूर करना। आपको अच्छा लगा है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर भी करना। अब देखते हैं आइडिया नंबर थ्री। तो उसके लिए देखिए मैंने इस तरीके का एक शर्ट पीस लिया है जिसका फैब्रिक अच्छा है, लेकिन शर्ट स्टिच करवाने का मेरा बिल्कुल भी मन नहीं था, तो मैं इसका कुछ अलग और बहुत ही काम आने वाला यूज़ कर रही हूँ। मैंने इस कपड़े को इस तरीके से डबल फोल्ड करके रखा है और मैंने ले लिया है मेरा एक पुराना जो नाइट वेयर था वो लोअर ले लिया है और इस तरीके से यहाँ पर मैंने इसे सेट करके रखा है। तो जैसे मैं आपको दिखा रही हूँ वैसे आपको सेट करके इसे रखना है। और फिर यहाँ ऊपर की साइड से मैंने टू इंच छोड़ा है और साइड से भी आपको टू टू इंच ही एक्स्ट्रा छोड़ना है। और यहाँ पर नीचे की साइड मुझे ज़्यादा चौड़ाई नहीं चाहिए तो मैंने सेम ही रखा है। तो यहाँ पर आप चौड़ा चाहें तो चौड़ा रख सकते हैं या फिर सेम ही रख सकते हैं, लेकिन यहाँ ऊपर की तरफ आपको टू टू इंच एक्स्ट्रा रखना है। यहाँ पर भी जो मैंने वन इंच रखा है वो मेरा कपड़ा कम था, मैं थोड़ी छोटी साइज़ बना रही हूँ इसीलिए इस तरीके से कट किया है, लेकिन आपको टू टू इंच ही एक्स्ट्रा यहाँ पर रखना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने यहाँ पर मार्क कर लिया, नीचे की साइड पे टू इंच एक्स्ट्रा छोड़ा है फोल्ड के लिए, ऊपर मैंने इसके फोल्ड करने के लिए भी एक्स्ट्रा छोड़ा है और इस तरीके से कट कर लिया है। तो ये दो हिस्से हमें मिल गए हैं। इसकी रॉन्ग साइड हम अंदर की तरफ रखेंगे और इसके आसन को इस तरीके से सेट करके रखना है और यह दोनों साइड पर हमें सिलाई कर लेनी है। तो देखिए ये मैंने सिलाई कर ली है और इस तरीके से इसके आसन जॉइंट हो गए हैं। इसके बाद इसके नीचे वाले हिस्से को इस तरीके से हम डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पर सिलाई करेंगे। तो इसी तरीके से दोनों लेग पर हमें फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। तो देखिए ये मैंने रेडी कर लिया है। उसके बाद देखिए आपको इसे इस तरीके से फोल्ड करना है। इसके दोनों लेग को आपको इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पर भी एक साइड से लेकर आपको दूसरी साइड तक सिलाई कर लेनी है। अब यहाँ पर जो आसन की सिलाई थी उसे आगे पीछे वाली दोनों सिलाई को एकदम सेंटर में रखेंगे और यहाँ पर देखिए हम इस तरीके से सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ये मैंने सिलाई कर ली है। अब आपको ऊपर की तरफ इलास्टिक डालनी है, आप चाहे तो नाड़ा भी डाल सकते हैं। तो अगर आप इलास्टिक डाल रहे हैं तो आपको मेज़रमेंट इस तरीके से लेना है, पुराने लोअर के साइज़ की आप इलास्टिक ले लीजिए या तो फिर आपकी जो भी कमर है उससे आपको थ्री या फोर इंच इलास्टिक कम लेनी है। अब आपको क्या करना है, यहाँ ऊपर की तरफ इस तरीके से डबल फोल्ड कर लेना है। पूरे राउंड में सिलाई कर लेंगे, लेकिन थोड़ी सी जगह हम ओपन छोड़ेंगे कि जहाँ से हम इलास्टिक को ऐड कर पाएँ। तो सेफ्टी पिन की हेल्प से हम इलास्टिक को यहाँ पर ऐड कर लेंगे। एक साइड से हमने डाला है और दूसरी साइड से इस तरीके से निकाल लेना है। उसके बाद हमें इलास्टिक को देखिए इस तरीके से पकड़ना है और यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे। तो ये मैंने सिलाई कर ली है। अब इस तरीके से खींच लेंगे और जो ओपन जगह थी वहाँ पर भी हम सिलाई कर लेंगे। उसके बाद अच्छे से पूरे में इसे खींच लेना है, तो पूरे में अच्छे से इलास्टिक सेट हो जाएगी। और उसके बाद आपको एकदम इसके बीच में इस तरीके से मशीन को चलाना है। तो यहाँ पर एकदम बीच में आपको इलास्टिक जो है उसे खींचते हुए, कपड़े को खींचते हुए इसे पूरे में सिलाई कर लेनी है। तो देखिए बहुत ही अच्छे तरीके से ये पूरे में इलास्टिक हमारी सेट हो गई, एकदम रेडीमेड स्टाइल इसका लुक आ जाएगा। तो ये हमारा बॉटम वेयर बनकर रेडी हो चुका है नाइट के लिए। अब इसके ऊपर का टॉप हिस्सा भी मैं आपको बना के बताऊंगी। और ये देखिए एकदम परफेक्ट जो ये मैंने लिया था मेज़रमेंट उसी के हिसाब से ये बनकर रेडी हुआ है। बहुत ही ज़्यादा कंफर्टेबल था और इसका फैब्रिक इतना मस्त था कि ये मुझे समर में एकदम बहुत ही ज़्यादा काम आया था। तो इसे पहन के भी मैं आपको आगे दिखा देती हूँ, लेकिन पहले हम इसका ऊपर का हिस्सा बना लेते हैं। तो जो बचा हुआ कपड़ा था वो मैंने ले लिया है और इसे हम इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे। तो ये मेरा कपड़ा फोर लेयर्स में है, यानी कि डबल फोल्ड है। अब यहाँ पर साइड में जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक है इसे मैं कट करके निकाल दूँगी। तो ये मैंने इस तरीके से कट करके निकाल दिया है और ये फैब्रिक देखिए मेरा फोर लेयर में है। अब आपको लेना है अपना कोई भी पुराना टी शर्ट और टी शर्ट को मैंने फोल्ड करके इसके ऊपर अच्छे से सेट करके रख दिया है। अब इस तरीके से मैं यहाँ पर मार्क कर लूँगी। मैंने ऊपर की तरफ भी इसे स्लोप में यानी कि डाउन मार्क कर लिया और जो गला था उसको मार्क करके इस तरीके से शेप दे दिया है। आगे और पीछे का गला आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब यहाँ साइड से भी देखिए मैंने इस तरीके से वन वन इंच जितना एक्स्ट्रा छोड़कर मार्क कर लिया है। आपको यहाँ पर आप चाहें लूज़ ज़्यादा पहनना चाहते हैं तो आप टू इंच छोड़कर मार्क करें। आ, मेरी साइज़ स्मॉल है तो ये इस तरीके से मैंने कट कर लिया है। अब देखिए ये मैंने इस तरीके से पूरा कट कर लिया है। टी शर्ट को अब हम हटा देंगे और इस पीस को हम यहाँ पर जो इसका गले की मार्किंग करी थी वो भी हम कर लेंगे। तो पहले हमें पीछे का गला कट करना है, उसके बाद एक पीस को इसमें से हम बाहर निकाल देंगे और उसके बाद हमें यहाँ पर आगे का जो गला था उसे कट कर लेना है। तो देखिए ये इस तरीके से अगर आपको मैं मेज़रमेंट दिखाता हूँ तो फाइव इंच लंबाई है गले की और टू पॉइंट फाइव इंच इसकी चौड़ाई है जो फ्रंट नेक है उसकी। अब हमें इस तरीके की क्रॉस पट्टी लेनी है। यहाँ पर भी आपको क्रॉस पट्टी लेनी है क्योंकि जो इसके डिज़ाइन है बीच वाली वो स्ट्रेट है, तो यहाँ पर मैं थोड़े अलग दिखे इसलिए मैंने क्रॉस पट्टी ली है। तो एट इंच तक लंबाई में मैंने इसके सेंटर में मार्क कर लिया है, इसका सेंटर निकाल लिया है। उसके बाद जो मैंने एक स्ट्रिप ली थी अलग से, उसे मैं यहाँ पर एकदम सेंटर में अटैच करूँगी। तो फोल्ड करते हुए देखिए इस तरीके से मैं सिलाई कर लूँगी और पूरे में स्ट्रिप को अटैच कर लूँगी। तो इस तरीके की स्ट्रिप तो आप बहुत ही ज़्यादा इजीली यहाँ कहीं पर भी अटैच कर सकते हैं। तो देख तो देखिए इस तरीके से आपको इस स्ट्रिप को फोल्ड करते हुए पूरे में अटैच कर लेना है। तो ये स्ट्रिप अटैच कर ली। उसके बाद मैंने जो बचा हुआ कपड़ा था वहाँ से क्रॉस में ही और स्ट्रिपें निकाल ली हैं और इसे हम गले में इस तरीके से इसके रॉन्ग साइड पर अटैच करेंगे और फिर आपको इस तरीके से छोटे-छोटे कट लगाने हैं। यहाँ पर मैंने गला छोटा रखा है क्योंकि मुझे छोटे गले पसंद आते हैं। आप बड़ा करना चाहें तो बड़ा भी कर सकते हैं। अब इस स्ट्रिप को राइट साइड पर हम टर्न करेंगे इस तरीके से और डबल फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ये इस तरीके से हमारा गला रेडी हो चुका है। अब जो इसका बैक हिस्सा था उसमें भी हम रॉन्ग साइड पर स्ट्रिप अटैच करेंगे, राइट साइड पर टर्न करना है, डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। तो ये हमारे आगे पीछे दोनों हिस्से रेडी हैं। अब इस तरीके से राइट साइड अंदर की तरफ रखते हुए यहाँ पर हम सिलाई कर लेंगे और इसके शोल्डर को जॉइंट कर लेंगे। इसके बाद इसके जो स्लीव्स वाला हिस्सा था वहाँ पर मैंने इसमें कॉन्ट्रास्ट कलर यानी कि मिक्स एंड मैच करता हुआ प्लेन कपड़ा ले लिया है और इसकी रॉन्ग साइड पर इस स्ट्रिप को मैं अटैच करूँगी। इस स्ट्रिप की चौड़ाई मैंने टू इंच ली है। अब इसे राइट साइड पर टर्न करके इस तरीके से डबल फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। तो देखिए ये इस तरीके से मेरा फिनिश हो गया। इसी तरीके से सेकंड साइड पर भी हम कर लेंगे। उसके बाद देखिए इसकी राइट साइड को हम अंदर की तरफ रखते हुए दोनों कपड़ों को सेट कर लेंगे और यहाँ पर जो स्लीव्स वाला हिस्सा था आर्म होल वाला, वहाँ से लेकर जो हिप की हमारी कटिंग है, कट है, वहाँ तक हम सिलाई कर लेंगे। तो देखिए इस तरीके से मैंने दोनों साइड पर सिलाई कर ली है। अब इसके साइड को हम इस तरीके से फिनिश करेंगे। यहाँ पर आपको डबल फोल्ड करना है और इस तरीके से एक साइड से लेकर फिर इसके जो चौक है यहाँ पर इस तरीके से आपको मशीन को घुमानी है और यहाँ पर देखिए हम सिलाई कर लेंगे। तो देखिए ये हमारा इस तरीके से यहाँ पर हो गया रेडी। इसी तरीके से इसकी दूसरी साइड को भी हम फिनिश कर लेंगे। अब यहाँ पर इसके जो नीचे वाला हिस्सा था वहाँ पर भी हम डबल फोल्ड करेंगे और सिलाई कर लेंगे। तो इसी तरीके से दोनों साइड फिनिश कर लेना है। उसके बाद आपको पास जो भी अवेलेबल है उस तरीके के शो बटन लीजिए और यहाँ पर अटैच कर दीजिए। तो ये हमारा प्यारा सा टॉप हिस्सा भी रेडी हो चुका है। तो आप जो शर्ट पीस का अच्छा फैब्रिक होता है उसका इस्तेमाल करके नाइट वेयर बना सकते हैं, क्योंकि इस तरीके के चेक्स प्रिंट की भी आजकल बहुत ज़्यादा फैशन है। नाइट वेयर में ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है। तो आपको कैसा लगा कमेंट ज़रूर करना। तो अब देखते हैं आइडिया नंबर फाइव। तो इसके लिए मैंने 27 बाय 19 इंच के दो पीस ले लिए हैं शर्ट पीस से कट करके। एक पीस को मैं हटा दूंगी और मैंने ली है इस तरीके की लेस। अगर आप लेस को ऐड नहीं करना चाहते हैं तो इस स्टेप को आप स्किप कर सकते हैं या फिर आपके पास जो भी लेस है उसे यहाँ पर अटैच कर लीजिए। उसके बाद दूसरा पीस लेंगे और इसे इस तरीके से लेस के ऊपर रख देंगे और तीन साइड से सिलाई करनी है, एक साइड पर हम सिलाई नहीं करेंगे। इसके बाद इसे हम सीधा कर लेंगे। सीधा करने के बाद अच्छे से सेट कर लीजिए और फिर मैंने ली है एक पुरानी बेडशीट, बहुत ज़्यादा यूज़ कर ली है लेकिन कॉटन की बेडशीट है तो आपको इस तरीके का कोई स्मूथ कपड़ा लेना है। आप कोई पुरानी शॉल ले सकते हैं या फिर साड़ी का भी यूज़ कर सकते हैं अगर स्मूथ फैब्रिक है साड़ी का तो, या फिर दुपट्टे का भी। तो इसी के साइज़ का जो हमने खोल बनाया था उसी के साइड साइज़ का इसे फोल्ड करके आपको रेडी करना है। फिर जो खोल था उसे मैंने उल्टा कर लिया है और उसके ऊपर इसे सेट करके रखा है। फिर इसके बंद वाली साइड से हम इस तरीके से इसे राउंड राउंड घुमाते हुए आगे लेकर जाएंगे और फिर इसका जो मुंह है वहाँ से आपको इस तरीके से इस कपड़े को पलटना है। तो जो हमने ऊपर कपड़ा रखा है बेडशीट का वो अंदर अच्छे से सेट हो जाएगा और बाकी इस तरीके से आपको इसे खींचते जाना है। यहाँ पर मैंने एक पैर रख दिया है ताकि ये पूरा अंदर की तरफ ना चला जाए और फिर इसके मुंह की तरफ पकड़कर अच्छे से इसे झटक लेना है। तो देखिए सारा फैब्रिक बहुत ही ज़्यादा अच्छे से अंदर की तरफ सेट हो जाएगा। तो मैंने हाथ डालकर भी इसे अच्छे से सेट कर लिया है। अब यहाँ पर देखिए जो फैब्रिक मुंह खुला रखा था हमने वहाँ पर फैब्रिक को अंदर की तरफ हम फोल्ड करेंगे इस तरीके से और यहाँ पर भी सिलाई करके हम इसे फिनिश कर देंगे। अब यहाँ पर बीच में भी मैंने सीधी सीधी सिलाई कर ली थी। आप चाहें तो यहाँ पर हाथ से भी टाँके लगा सकते हैं, लेकिन मैंने अंदर जो फैब्रिक डाला है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ है तो बहुत ज़्यादा इजीली ये इस तरीके से सेट हो रहा है। मैंने यहाँ पर टोटल चार या पाँच लेयर अंदर की तरफ कपड़ा ऐड किया है। आप जितना थिक बनाना चाहते हैं उस तरीके हिसाब से आपको कपड़े को अंदर ऐड करना है। तो देखिए ये हमारा बहुत ही ज़्यादा प्यारा सा बेबी सीट बनकर रेडी हो चुका है। सेम तरीके से आप चाहें तो बड़ा सा रनर बना सकते हैं या फिर छोटा सा डोर मैट बनाना चाहते हैं तो वो भी बना सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा आसान तरीके से आप इस तरीके से इस कपड़े का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आते हैं नेक्स्ट आइडिया के बारे। तो मैंने इस तरीके के नए तकिया लिए थे, कुशन लिए थे। तो ये एकदम वाइट कलर होता है तो पूरा गंदा हो जाता है। इसके ऊपर हम एक खोल लगाते हैं फिर भी वो अंदर की तरफ बहुत ज़्यादा मैला हो जाता है। तो शर्ट पीस के कपड़े का इस्तेमाल करके मैं अपने सारे पिल्लों को, कुशन को अलग से एक कवर बना देती हूँ। तो अगर वेस्ट कपड़ा आपके पास ऐसे ही पड़ा हुआ है तो इस कपड़े का आप इसके खोल बनाने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने शर्ट पीस का फैब्रिक ले लिया है और इसे मैंने फोल्ड करके रखा है और इसकी जो चौड़ाई है वो मैंने आपको दिखाई, वैसे आपको मेज़र कर लेना है। तो यहाँ पर मेरी 18 इंच हो रही है और लंबाई 28 इंच है। तो उसी के हिसाब से मैंने यहाँ कपड़े के ऊपर मार्किंग कर ली है इस तरीके से और अब मैं इसे कट कर दूँगी।
तो देखिए ये इस तरीके का एक पीस हमने कट कर लिया है। अब इसे हम इस तरीके से फोल्ड करके रखेंगे। इसकी राइट साइड अंदर की तरफ रखनी है और फिर यहाँ पर दो साइड से हम सिलाई कर लेंगे। तो दो साइड से सिलाई कर ली है। उसके बाद मैं यहाँ पर जो ओपन साइड थी एक, वहाँ से हम इसे सीधा कर लेंगे। अच्छे से इसके कॉर्नर निकाल लेने हैं और जो हमारा तकिया है उसे इसके अंदर हम ऐड कर लेंगे। अब यहाँ पर आप चाहें तो इसे फोल्ड करके इसका जो ओपन हिस्सा है वहाँ पर डबल फोल्ड करके डोरी भी लगा सकते हैं। आप जब चाहे तब निकाल के वॉश कर सकते हैं। लेकिन मैंने इस तरीके से इस कपड़े को अंदर की तरफ पुश करके और तकिया को भी थोड़ा सा अंदर की तरफ पुश करके ऊपर मशीन से ही सिलाई कर ली है, क्योंकि इसके ऊपर एक और कवर आएगा तो बहुत ज़्यादा वॉश करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी इसको। मैं एक एक्स्ट्रा कवर ही करना चाहती थी, तो देखिए मैंने इस तरीके से सिल लिया है। आप जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। तो इसी तरीके से मैं अपने सारे कुशन तकिया जो भी होते हैं सभी को कवर कर देती हूँ ताकि अंदर वाला ज़्यादा गंदा ना हो जाए, बार बार हमें इन्हें वॉश ना करना पड़े। तो आपको कैसा लगा ये आइडिया कमेंट ज़रूर करना। Video पसंद आया है, आइडिया अच्छा लगा है तो Video को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। सो फ्रेंड्स, shirt piece के कपड़े को इस्तेमाल करने के मैंने आपसे सिक्स आइडिया शेयर किए हैं। आई होप आपको इनमें से कोई ना कोई आइडिया ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये Video पसंद आया है, यूज़फुल लगा है तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। ऐसे ही और यूज़फुल Video के साथ हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए जय भारत।